So welcome students, welcome to GYAN WISDOM. आज बहुत दिनों के बाद फिर से हम आ चुके हैं। हाँ, आज हम करने वाले हैं टॉपिक UNSEEN PASSAGE। देखो UNSEEN PASSAGE जो होता है ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, क्लास 9 से लेकर और 12 या उसके आगे भी पूछा जाता है कई जगहों पे, ठीक है। सो बेसिकली आपको 12 लेवल का जो UNSEEN PASSAGE है वो ज़्यादा टफ भी नहीं होता और बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं होता है। ये मतलब मॉडरेट लेवल का होगा, मीडियम टाइप का होगा, ठीक है। ना तो बहुत ज़्यादा घुमा के क्वेश्चन पूछेगा और ना बहुत ही ज़्यादा सिंपल देगा। जैसे क्लास 10 में क्या होता है, डायरेक्ट आपको आंसर मिलता है, यहाँ पे आपको डायरेक्ट आंसर नहीं मिलेगा। कई बार जो है वर्ड्स <clears throat> आपको मतलब उतने फैमिलियर नहीं मिलेंगे, बट ये जो है ना पूरा पूरा भावना के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। आपको जहाँ पे अच्छा लग रहा है, मतलब जो पढ़ के आपको लग रहा है कि यही होना चाहिए आंसर, असल में आंसर वही है, ठीक है। बस आपको क्या करना है, पढ़ने का तरीका और जो आंसर करने का जो तरीका है वो आपको जानना है। अभी मैं आपको इतना गारंटी दे सकता हूँ कि अगर ये 10 मार्क का है, ठीक है, सो 10 के आपके एच एस में 10 मार्क का आता है, तो इसमें से 7 टू 8 आप इजीली ला पाओगे, ठीक है। 7 टू 8, 9 10 यहाँ पहुँचने के लिए थोड़ा सा आपको चाहिए होगा, जैसे थोड़ा सा ग्रामर का नॉलेज वगैरह, बट 8 9 तक, 8 7 8 तक इजीली पहुँचा जा सकता है। I think ये उतना ख़राब मार्क्स भी नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको किया जाए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि, अ, इंग्लिश का क्रैश कोर्स आ चुका है, ठीक है, बहुत लोगों ने लिया भी है। टोटल कॉस्ट हमने रखा है 250 रुपया, 250 में आपको मिल रहा है पूरा इंग्लिश का जो नोट्स है आपका एग्जाम के लिए, ठीक है, प्री के लिए और मेंस, अ, जो आपका फाइनल है वो पूरा वहाँ तक के लिए। प्लस आपको मिल जाता है, अ, ग्रामर पार्ट, ठीक है, फंक्शनल ग्रामर आपको पूरा मिल जाएगा, जैसे कि नरेशन हो गया, टेंस हो गया, टैग क्वेश्चन हो गया ऑल्टी वालों के लिए, ठीक है। अ, इसके अलावा आपको, अ, प्रीपोजिशन और वॉइस जो है वो ऑलरेडी हमारे चैनल पे है, तो वहीं से आप कर सकते हो। Then आपको, अ, UNSEEN PASSAGE वगैरह, ठीक है, राइटिंग स्किल्स जो आपको नोट्स में ही मिल जाएगा, और UNSEEN PASSAGE जो है वो मैं आपको एग्जाम से पहले तक करा दूँगा, जितना भी चाहिए होगा जो रिक्वायर्ड है, ठीक है। बेसिकली 5-6 सेट लगाने से आपका हो जाता है। अभी मैं जस्ट आपको एक दे देता हूँ क्योंकि कल में एग्जाम है और UNSEEN PASSAGE मैंने एक भी नहीं अभी तक तो नहीं कराया प्री वालों के लिए, जो प्री देने वाले हैं, तो इसलिए उनके साथ थोड़ा भी बीमारी ना हो इसलिए मैं एक करा देता हूँ। हालाँकि मैंने पहले ही बोला था कि मैं UNSEEN PASSAGE एग्जाम से पहले ही कराऊंगा, क्योंकि अगर अभी करा भी दिया तो तब तक आप भूल चुके रहोगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जिन लोगों को ये चीज़ चाहिए आप ले सकते हो, और जिसको सिर्फ ग्रामर का, अ, चाहिए कोर्स, सिर्फ फंक्शनल ग्रामर या सिर्फ नोट्स ही चाहिए, तो उसके लिए आप मुझे कांटेक्ट करो, नंबर यही है, सेम नंबर, ठीक है। आप मुझे व्हाट्सएप करो और वहाँ से आप ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आप इंस्टा मोजो से भी कोर्स ले सकते हो, आपकी, आपके ऊपर है, बस वहाँ पे आपको 10 पर ज़्यादा देना पड़ेगा, तो I think ये देना बेकार ही रहेगा। चलिए, सो, अ, UNSEEN PASSAGE ये AHSEC 2019 का पेपर का है, ठीक है। तो 19 वाले पेपर से भी हम देखते हैं, आपके पास में क्वेश्चन यहाँ से, ठीक है, read the following passage carefully, और उसके बाद आपको बोलेगा आंसर देने के लिए। पैसेज कोई बहुत बड़ा नहीं है, बस एक पेज का है, और ये भी एक पेज मैंने मतलब जो वर्ड है बढ़ा दिया इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है, नहीं तो और भी छोटा हो जाता है, ठीक है।
चलिए, तो सबसे पहले क्या क्या जाना चाहिए, सबसे पहले जब भी आप UNSEEN PASSAGE सॉल्व करो तो यू नीड टू या you must, uh, read the questions. पहले तो आप क्वेश्चन देख लो कि आपसे पूछा क्या जा रहा है, उसके हिसाब से आप, uh, पैसेज पे ध्यान दोगे, ठीक है। और ऐसा कोई जरूरत नहीं है कि आपको पूरा पूरा पैसेज का मीनिंग समझ में आना चाहिए, नहीं, 12 लेवल तक तो नहीं, ठीक है। आपको जस्ट एक आइडिया लगना चाहिए कि यहीं पे हमारा आंसर है। जैसे यहाँ पर दिया गया है कि ऊपर वाले पैसेज को पढ़ के इन क्वेश्चंस का आंसर देना है। पहला वाला है साइट, साइट मीन्स होता है गिव, ठीक है। सो साइट द रीजंस मतलब give the reasons as to why some species of wild animals are the verge of extinction. तो जो एनिमल्स है वाइल्ड एनिमल्स, ये अब खत्म होने वाले हैं ऐसा लग रहा है, तो एक्सटिंक्शन की तरफ ये लोग बढ़ रहे हैं, ऐसा हम क्यों कह सकते हैं? अब इसके लिए आपको रीजंस देना है, ठीक है, कारण बताना है, 2 मार्क्स के लिए। दूसरा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम वर्ड कुछ कुछ मैपिंग कर लेते हैं, जैसे वर्ड यहाँ पे एक है वर्ज वर्ड, एक है एक्सटिंक्शन, ठीक है, ओके, स्पीसीज भी हो सकता है। तो ये सब वर्ड जब भी आएगा तो वहाँ पे हम थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे। दूसरा है what has brought the destruction, तो डिस्ट्रक्शन को हम रख लेते हैं अपने मन में, ठीक है। कंट्री साइड, तो कंट्री साइड में बहुत सारा डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है इसको हम देखेंगे, ठीक है, कंट्री साइड है, ओके। नेक्स्ट आपके पास में है, uh, why are the polar bear, again एक पोलर बियर वर्ड को हम रख लेंगे, वेल्स को रख लेंगे, अंडर थ्रेट, थ्रेट वर्ड को रख लेंगे। तो ये सब वर्ड जहाँ पे भी आएगा उसको हम थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। पैसेज करने का सबसे ईजी, सबसे सही तरीका यही होता है, ठीक है। देन इसके बाद में which animal is hunted for its fur, तो हंटेड वर्ड आप रख सकते हो और फर वर्ड आप रख सकते हो, ठीक है। देन है mention the ways wild life, तो वाइल्ड लाइफ को रख लो, ठीक है, करेंटली रख सकते हो, ठीक है। देन, uh, गिव द एडजेक्टिव, ये आपका हो गया ग्रामर पार्ट से। और एक वर्ड बताओ जिसका मीनिंग है स्लाउटर, तो ये सब ही जो है ज़्यादा टफ होता है, ठीक है, पूरे पैसेज को आप देखना पड़ेगा। तो स्लाउटर का मतलब क्या होता है, ग्रेट स्लाउटर मतलब काट काट कुटी ना, काट कट करना, मतलब मार काट करना, ऐसा कुछ ना, तो ऐसा कुछ जहाँ पे भी आएगा वहाँ पे हम देखेंगे, ठीक है। सो अब हम ये हमारे पास में हो गया 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 7 क्वेश्चन है, ठीक है। तो 7 क्वेश्चन है 10 मार्क्स के लिए। चलिए सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे ना दो तरीका है, ठीक है, मेरे पास में अभी दो तरीका है, मैं दोनों को यूज़ करूँगा। अ, पहले तो हम आपको, अ, दिखा देते हैं सिंपली कैसे किया जाना चाहिए। सबसे पहला हमारे पास में क्या था, पहला क्वेश्चन स्पीसीज वर्ज और एक्सटिंक्शन। तो हम यहाँ पर आके देखते हैं कहाँ पे दिख रहा है हमें। It is disturbing fact that today many different kinds of wild animals throughout the world are in danger of extinction. मिल गया। The reason for this, uh, are many and varied, but we must largely blame the, हाँ, uh, blame pollution, pesticides, disturbance of animals, uh, natural environment and man's greed and thoughtlessness. तो ये आपका हो गया मेन आंसर, ठीक है, ये है आपका 1 का आंसर, ठीक है, ये आपको मिल गया ना, 1 का आंसर यही होगा। अब आप आंसर कैसे दोगे, तो आंसर दो तरह से दिया जा सकता है। एक आंसर क्या होगा, जो थोड़ा सा, जिसको थोड़ा इंग्लिश आती है, जिन्हें थोड़ा सा भी इंग्लिश आता है तो वो करेंगे कैसे, ऐसे लिखेंगे, ठीक है। द रीजंस, हम्म, The reasons as to why some species of wild animals are on verge of extinction are, ठीक है। उसके बाद में आप क्या करोगे, यहाँ से छाप दोगे, ठीक है, या फिर आप यही लाइन पूरा दे सकते हैं, रीजन फॉर दिस ऐसा करके, ठीक है ना। क्या है, सो ये सब है क्या, pollution, pesticides, disturbance of animals in natural environment, man's greed and thoughtlessness, ये आप दे सकते हो, ठीक है, बनाकर। या फिर डायरेक्ट आप क्या करोगे, यहाँ से आंसर उठाओगे, आप चाहो तो यहाँ से भी लिख सकते हो, आपके ऊपर है, बट मेन आंसर यहाँ से स्टार्ट हुआ तो यहाँ से आप लिखना शुरू करो, यहाँ से लिखना शुरू करोगे, यहाँ तक भर दोगे, ठीक है। तो ये भी आपका हो जाएगा दो मार्क के लिए। अगर आप ये दे तो, तो और भी अच्छा है, क्योंकि दो मार्क्स के लिए थोड़ा सा कंटेंट बढ़ना चाहिए, ठीक है। क्लियर है, ये हो गया आपके पहले का आंसर डायरेक्ट, ठीक है। मतलब क्या करना है, दो तरीका मैंने आपको बताया। एक क्या बताया कि वहां से पढ़ के थोड़ा सा are the these are the following reasons ऐसे करके, ऐसे थोड़ा पॉइंट बनाकर, नहीं तो क्या करना है, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दो। कॉपी पेस्ट में मार्क्स कटता नहीं है, ठीक है, बिल्कुल नहीं कटेगा। आपके पैराग्राफ में वो बात होनी चाहिए कहीं पे भी, तो आपको मार्क्स मिल जाएगा, भले ये लाइन फालतू ये लाइन फालतू है, कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। अच्छा, ऐसे हम एक और काम कर सकते हैं, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि ओके, अब मैंने ये खोल लिया अपना वर्ड फाइल, ठीक है, ये मैंने एक अपने लिए रखा है, ठीक है। अब जैसे मान लो यहाँ पर वर्ड ढूंढने का जो मैं काम बोल रहा था ना, इसके लिए या तो आप पूरा पढ़ो या फिर हम क्या करेंगे, डायरेक्ट मैंने क्या बोला, डिस्ट्रक्शन वर्ड को पकड़ेंगे, ठीक है, और यहाँ पर जाकर फाइंड में जाकर देख लेंगे। देखो यहाँ पे है an increase in the population, ठीक है ना। सो यहाँ पे भी मैं देख सकता हूँ, ये रहा डिस्ट्रक्शन मिला, ये देखो an increase in the population has meant for meant more building and with it the destruction of much of the countryside that provides habitat to wild animals, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या किया गया था पहले हम वो देख लेते हैं। क्वेश्चन आपके पास पूछा था, ये रहा, what has brought about the destruction of much of the countryside. तो आप यहाँ पर लिख सकते हो मेंस ग्रीड, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आपका लाइन है ना, इंक्रीज इन पॉपुलेशन, ये वाला ही आपका आंसर था, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या करोगे, पूरा का पूरा छाप दोगे। मेरा पेन किधर गया, ये रहा, ठीक है। आप यहाँ से लिख कर, ठीक है, यहाँ से लेकर और आप यहाँ तक दे दोगे, ठीक है। अब कितने मार्क्स के लिए था उस पर डिपेंड करता है, तो ये आपके लिए था कितने मार्क्स का, एक मार्क का था, तो एक लाइन काफ़ी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, why are the polar bear. Again हमारे पास में वर्ड क्या था, पोलर बियर और वेल्स। तो ऐसे तो आप पूरा पैरा पढ़ के भी देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे पोलर बियर आपको यहीं पे दिख जाएगा कहीं पे, ये रहा वेल्स है हमारे पास में, ठीक है। पोलर बियर किधर गया, ये रहा पोलर बियर, ठीक है। देखो यही से आपका आंसर, ठीक है ना। To satisfy man selfish desires polar bear in North America are under threat, ठीक है।
तो आप क्या करोगे, यहाँ से यहाँ पे polar bear and the whales are under threat, तो आपका जो आंसर होगा वो यही वाला होगा, मेन आंसर। अगेन ये कितने मार्क्स के लिए वो देख लो, तो ये है आपके दो मार्क्स का, थोड़ा सा इसको बड़ा करके लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करना, यहाँ से, ठीक है, to satisfy man's selfish desire, ठीक है, the polar bear of North America under threat. उसके बाद में हॉन्टेड बाय स्पोर्ट्समैन, यहाँ से लेकर आप चाहो तो पूरा अच्छा भर देना, ठीक है, ये पूरा ही भर दो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा भर दो, बीच का एक दो लाइन खा जाओ। जैसे मान लो ये सब, ये जो लाइन है ये आपके लिए तो यहाँ पे नहीं है, इस आंसर के लिए जरूरत है नहीं, ठीक है, तो इसको आप गायब कर दो, ये यहाँ से यहाँ तक आप गायब कर दिए, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक करके, ठीक है, यहाँ से लेकर और कहाँ तक, यहाँ तक करके नॉर्थ अमेरिका अंदर थ्रेट एंड, एंड लगा के फिर अब यहाँ से वेल्स आर इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप जो आराम से, मतलब जो काम का है वो लिखा, जो नहीं है काम का उसको हटा दिया, ठीक है, तो आपका काम हो जाएगा दो मार्क्स के लिए। क्योंकि होता क्या है, कई बार बीच में भी आपका आंसर रहेगा, तो उसके लिए इस तरह से क्वेश्चन दिया जाता है। अच्छा, सी देखते हैं, अगेन ये एक मार्क के लिए तो कोई एक चाहिए, which animal is hunted for its fur, तो हमको अब फर और हंटेड वर्ड ढूंढना है, ठीक है। तो अभी हम यहीं पर फिर से पढ़ते हैं, यहाँ तक हमने कर लिया था, ठीक है। यहाँ पर हमें क्या चाहिए था, वर्ड क्या था, फर ना, हंटेड वर्ड चाहिए या फिर फर वर्ड चाहिए। अच्छा, हालांकि यहाँ पे आंसर तो मुझे दिख रहा है, ये जो चिंचिला है यही होगा, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर डी था। फिर भी मैं एक बार इसको यहाँ पे वर्ड में देख लेता हूँ, क्योंकि ऐसे पढ़ने में गड़बड़ हो सकता है, तो मैं हम फटाक से देख लेते हैं, एफ यू आर, ठीक है, ये रहा, देखो फर इन डिमांड, ये चिंचिला जो वर्ड था इसी के बगल में ही होगा, तो देखो यहाँ पे because it's fur in demand, ठीक है, तो ये जो वर्ड है ना, तो यहाँ पे मैंने वर्ड का हेल्प लिया है, आपके पास में पेज होगा तो पेज में आप ध्यान से एक बार जब देखोगे आपको दिख जाएगा, ठीक है, फर इन डिमांड ना। एक्सटिंक्ट वर्ड भी हमने कहा था, एक्सटिंक्ट वर्ड भी यहाँ पे है ना। सो मेन आपका आंसर क्या है, आप चाहो तो पूरा लाइन दे दें, in South America the chinchilla is almost extinct because its fur is in demand, ये आप दे सकते हो, या फिर डायरेक्ट आप आंसर दे सकते हो the name of animal is chinchilla, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आ, ये रहा, mention the ways in which wild life is currently helped. अब वाइल्ड लाइफ का हेल्प कहाँ पे किया जा रहा है, ठीक है, तो हमें बेसिकली हेल्प वर्ड को देखना है, ठीक है। हम यहाँ पर जाएंगे, एक बार तो आप मार के देख लो वाइल्ड लाइफ, तो डब्ल्यू आई एल डी, ठीक है, मैंने वाइल्ड मारा और यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक है, और भी कहीं पे है वाइल्ड एल आई एफ ई, नहीं, यहाँ पर हमें एक ही दिख रहा है, तो सिर्फ हमें वाइल्ड वर्ड से ही ढूंढना पड़ेगा। तो कुछ यहाँ पे हमें होना चाहिए। चलो ठीक है, देखते हैं डायरेक्ट पैराग्राफ में। ये आपका क्वेश्चन नंबर कितना था, ई। सो ये रहा, हम यहाँ आ गए। Okay, but the problem is in world by recognition. यहाँ पे मैं क्या हुआ कि यहाँ तक तो हमने देख ही लिया था। Some actions has been taken. अच्छा, ये हो गया आपका टू एग्जांपल, जैसे sewage on the sewage pollution in the river Thames has been greatly reduced. तो ये सब हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। किस तरह से इन सभी चीज़ों को कम करने के लिए हेल्प किया गया, क्या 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 मेजर्स उठाए गए हैं, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सो आप यहाँ से डायरेक्ट उठाओगे, ठीक है, और कहाँ तक छाप दोगे, बैन यहाँ तक पूरा छाप दो, ठीक है, यहाँ तक पूरा भर दो, ठीक है। सो बेसिकली क्या है, किस तरह से आपको इसको हेल्प किया गया है, मतलब कि क्या क्या तरीका यूज़ किया जिससे वाइल्ड लाइफ का फ़ायदा हो। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे हमें लास्ट में ही है एक्चुअली क्वेश्चन, तो लास्ट का ही पैरा होना चाहिए। तो हम आपको यहाँ पे पढ़ोगे, यहाँ आपको मिल जाएगा कि हाँ भाई sewage on sewage pollution in the river Thames हो गया, ठीक है, ban on trading of furs हो गया, ठीक है, देन ऑर्गेनाइज कुछ organisations like Friends of Earth, ये सब जो है बहुत काम करते हैं, तो ये सब आप बोल दोगे, ठीक है। पूरा उठा के डाल देना, कोई जरूरत नहीं है करने का। चलो अब आ जाते हैं लास्ट की बात का, जहाँ पे आपका क्या है, जैसे आपको बताया गया है एडजेक्टिव फॉर्म ऑफ हैबिटेट। तो हैबिटेट का एडजेक्टिव फॉर्म क्या होता है, हैबिचुएटेड, ठीक है, हैबिचुअल, हैबिचुएटेड। तो यहाँ पे हैबिटेट है तो हैबिचुअल अच्छा होगा, ठीक है, हैबिचुएट। अच्छा एडजेक्टिव फॉर्म चाहिए, हैबिचुएट नहीं होगा, आप ये लिख दोगे हैबिटेबल, ठीक है, हैबिटेबल, हाँ रख दो उधर में रख दो, ठीक है, हैबिटेबल। तो इसका जो हमारा एडजेक्टिव फॉर्म क्या होगा, हैबिटेबल, ठीक है, जैसे एडवाइजेबल, ठीक है, उस तरह से। देन नेक्स्ट है आपके पास में PASSAGE मीन्स ग्रेट स्लाउटर। अच्छा एक सेकेंड रुकना, अरे रख दो उधर, रख दो ना,
आप अंदर हमको लगा उधर।
उधर रख दो, हो जाएगा।
समझे दे दिया।
हाँ ठीक है, देख लेना। अच्छा सॉरी, बीच में कोई आ गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब कहाँ था हम, हम कहाँ थे, स्लाउटर की तरफ, ठीक है। तो स्लाउटर का मतलब मैंने आपको बताया था मार काट ना। सो यहाँ पे देखते हैं मार काट से जुड़ा हुआ वर्ड क्या। अब ऐसे चीज़ों के लिए आपको पूरा ध्यान से देखना पड़ेगा, ठीक है। सो हम देखते हैं, आप पूरे पैरा को एक बार पूरा सही से पढ़ना पड़ेगा तब जाके आप देख पाओगे, ठीक है। एक बार मैं इन सभी को हटा देता हूँ, एक बार जल्दी से गायब हो जाए सब।
तो आप देख पाओगे। चलो मार्क कार्ड से थोड़ा सा मिलता जुलता वर्ड एक्सटिंक्शन भी होता है, ख़त्म हो जाना, ठीक है। और कोई वर्ड देखते हैं जो इससे अच्छा हो, ठीक है। डेंजर एक है, और देखो मतलब एग्जैक्ट वर्ड नहीं भी हो सकता है, ठीक है, उसके आसपास के वर्ड भी कई बार होते हैं। इंडस्ट्री इधर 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 इधर, डिस्पोज, फैक्ट्री, रिवर्स, इधर कुछ नहीं, ग्रेट लॉस है तो ये तो नहीं होगा। आगे देखते हैं, पेस्टिसाइड, डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन भी एक हो सकता है, ठीक है। आगे और देखो, आ, इधर में और कुछ मुझे नहीं दिख रहा है। हाँ, एक वर्ड और है मैसेकेयर, ठीक है। तो मैसेकेयर का मतलब क्या होता है, आपने सुना होगा ना, जालियांवाला का हत्याकांड है ना, तो जालियांवाला मैसेकेयर कहा जाता है जिसके ना, तो मैसेकेयर ही हमारा क्या होगा सही, सबसे जो अच्छा वर्ड है यहाँ पर क्या है, मैसेकेयर है, ठीक है। और आगे कुछ है क्या ऐसा देख लेते हैं, आई थिंक यहाँ पे हमने कुछ ऐसा नहीं देखा है, ठीक है। So this is the answer. तो यहाँ पे इस पैरा में ग्रेट स्लाउटर ऐसा कोई अगर वर्ड है तो कौन सा है, वो मैसेकेयर वाला वर्ड है, ठीक है। तो जैसा था वैसा ही डाल दोगे, ठीक है। आप चाहो तो वर्ड चेंज कर सकते हो टेंस फॉर्म, जैसे पास्ट में है प्रेजेंट में कर दो, या फिर जैसा है वैसा ही चिपका दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और इस तरह से आपका UNSEEN PASSAGE खत्म। अब अगर आप, मैंने जिस तरह से बताया उस तरह से अगर आप आंसर लिखते हो तो आपको टेन आउट ऑफ टेन नहीं टेन तो कम से कम नाइन जरूर मिलेगा, ठीक है। और कोई ग्रामर का एरर नहीं करना है। देखो बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, आप खुद से आंसर बना सकते हो, बट ध्यान रखना बनाने टाइम में ग्रामर का एरर नहीं होना चाहिए। ग्रामर का एरर कैसे होता है, जैसे मान लो क्वेश्चन आप पूरे सेंटेंस को या तो प्रेजेंट में रखो या पास्ट में रखो, ठीक है, चेंज मत करो, या मैं बोलता हूँ डायरेक्ट कॉपी पेस्ट मार दो, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो एक लाइक बनता है, ठीक है, शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ में। और कोर्स आ चुका है आपके पास में, अकाउंटेंसी का भी कोर्स है, मैंने लॉन्च कर दिया है, ठीक है। अकाउंटेंसी का नोट्स तो आप वो ले सकते हो, और इंग्लिश का कोर्स पहले से ही है, वो आप ले सकते हो, और, और कुछ कुछ आने वाली भी है जो भी कोर्सेज हैं, ठीक है। सो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को ताकि आगे आने वाले वीडियो आपको जल्दी मिले। और एक और मैं एक बीएचटी का भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का मैं लिस्ट करूंगा, जिसमें हर एक चैप्टर से मैं ज़्यादा नहीं, दो तीन, दो तीन ही क्वेश्चन दूंगा, उतना कर लेना तो आपका प्री का जो बीएचटी है वो जरूर हो जाएगा, उसमें से आपका फाइनल में बहुत सारे टच कर जाएंगे, ठीक है। सो चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।